हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो कल मैंने आपको ElectrolyticCell का एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दिया था, उसकी डेफिनेशन आपको समझाने की कोशिश की थी। मैंने बताया था कि ऐसा इलेक्ट्रोकेमिकल सेल होता है जिसमें कौन सा रिएक्शन होता है, नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन होता है। ठीक है, तो आज हम ElectrolyticCell की ConstructionandWorking को समझने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हम इसकी कंस्ट्रक्शन देख लेते हैं। An electrolytic cell consist of an electrolyte. एक ElectrolyticCell किस पर मुश्तमिल होता है? ये एक इलेक्ट्रोलाइट पर मुश्तमिल होता है। ये आपको एक नज़र आ रहा है सोल्यूशन। ठीक है, ये किसी साल्ट का सोल्यूशन भी हो सकता है, किसी एसिड का सोल्यूशन भी हो सकता है, या फिर जो है किसी बेस का भी एक्वस सोल्यूशन हो सकता है। ठीक है, तो इसमें एक इलेक्ट्रोलाइट तो होगा। इलेक्ट्रोलाइट क्या काम करता है? अपने अंदर से करंट को गुजरने देता है। इसकी डेफिनेशन मैं पहले आपको समझा चुका हूँ। फिर वो कह रहा है कि हमारे पास, कहता है it consist of anode, two electrodes, anode and cathode that are dipped in the electrolytic solution connected to a battery. The electrode connected to the positive terminal is called anode and the electrode connected to the negative terminal is called cathode. इसमें वो एक बात कह रहा है, कहता है कि हमारे पास दो इलेक्ट्रोड्स होंगे, एक होगा एनोड, एक होगा कैथोड। ठीक है, उन दोनों को हमने किस में डिप करना है? इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन में डिप करना है, इसमें डिप करना है। ठीक है, एक सोल्यूशन में डिप करना है। इन दोनों इलेक्ट्रोड को हमने एक बैटरी के ज़रिए कनेक्ट कर देना है, एक बैटरी के ज़रिए कनेक्ट कर देना है। ठीक है, फिर वो कह रहा है इसके अंदर कि जो इलेक्ट्रोड बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल के साथ जुड़ा होगा उसे हम कहेंगे एनोड, और जो इलेक्ट्रोड बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल के साथ जुड़ा होगा उसे हम क्या कहेंगे? कैथोड। तो I think आपको इसकी कंस्ट्रक्शन समझ आ चुकी होगी। एक तो इसके अंदर इलेक्ट्रोलाइट है, ठीक है, इलेक्ट्रोलाइट किसी साल्ट का, किसी एसिड का, किसी बेस का एक्वा सोल्यूशन हो सकता है जिसमें से करंट गुजर सकता है। ठीक है, उसे हम क्या कहते हैं? इलेक्ट्रोलाइट कहते हैं। फिर मैंने कहा इसके अंदर दो इलेक्ट्रोड होंगे, एक ये है और एक ये है। एक को हम एनोड का नाम देंगे, एक को हम कैथोड का नाम देंगे। दोनों ही इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन में डिप हुए होंगे। ठीक है, इन दो इलेक्ट्रोड्स को हम बैटरी के ज़रिए कनेक्ट कर देंगे। ठीक है, और इलेक्ट्रोड, जो सा इलेक्ट्रोड बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल के साथ जुड़ा होगा उसे हम कहेंगे एनोड, और जो सा इलेक्ट्रोड बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल के साथ जुड़ा होगा उसे हम क्या कहेंगे? कैथोड। ठीक है, तो ये होगी उसकी कंस्ट्रक्शन। फिर हम आते हैं इसकी वर्किंग की तरफ। कहते हैं जब हम बैटरी में से करंट पास करेंगे, the ions in the electrolyte migrate towards their respective electrodes. कहता है जब हम बैटरी में से करंट पास करेंगे, जो जो आइंस हैं, ये आपको पॉजिटिव और नेगेटिव आयन नज़र आ रहे होंगे। ठीक है, ये पॉजिटिव और नेगेटिव आयन अपने अपने इलेक्ट्रोड की तरफ माइग्रेट करना शुरू कर देंगे, मूव करना शुरू कर देंगे। ठीक है, तो कहता है कि जी the anion which are negatively charged move towards anode and discharge there by losing electrons, oxidation reaction takes place. वो कहता है कि जो अनाइंस हैं, क्या चीज़ हैं? एनाइंस हैं। एनाइंस क्या काम करते हैं? अनाइंस पर पहली बात तो यह है नेगेटिव चार्ज होता है। ठीक है, नेगेटिव चार्ज वाली चीज़ हमेशा एनोड की तरफ मूव करेगी। किसकी तरफ मूव करेगी? एनोड की तरफ मूव करेगी। ठीक है, ये वहाँ पर जाकर अपने दो इलेक्ट्रॉन निकाल देगी, अपने दो इलेक्ट्रॉन निकाल देगी, रिलीज कर देगी, लूज कर देगी। ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन के लूज करने से कौन सा रिएक्शन होता है? ऑक्सीडेशन रिएक्शन होता है। ठीक है, तो हमें पता ये चला कि एनोड पर कौन सा रिएक्शन होगा, ऑक्सीडेशन रिएक्शन होगा। While cations which are positively charged ions are move towards cathode, cation gains electron from the electrode, as a result reduction reaction takes place. क्या होगा? वो कहता है कैटाइंस, कैटाइंस क्या होते हैं? इन पे पॉजिटिव चार्ज होता है। पॉजिटिव चार्ज किसकी तरफ मूव करेगा? कैथोड की तरफ मूव करेगा। ठीक है, आपको यहाँ पर दो किस्म के आयन नज़र आ रहे होंगे, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। नेगेटिव ने किसकी तरफ जाना है? एनोड की तरफ जाना है और वहाँ पर जाके ऑक्सीडेशन रिएक्शन करना है। जबकि पॉजिटिव जिसे हम कहते हैं कैटाइंस, कैटाइंस जाएंगे कैथोड की तरफ। ठीक है, क्योंकि पॉजिटिव चार्ज हमेशा नेगेटिव की तरफ जाता है। वहाँ पर जाकर इलेक्ट्रॉन गेन करेंगे और इलेक्ट्रॉन गेन करने की वजह से कौन सा रिएक्शन होता है? रिडक्शन रिएक्शन होता है। ठीक है, इसका मतलब ये हुआ कि कैथोड पर रिडक्शन रिएक्शन होगा। कैथोड पर, इसका मतलब दोनों इलेक्ट्रोड पर कोई रिएक्शन हुआ।
एक इलेक्ट्रोड पर ऑक्सीडेशन रिएक्शन हुआ, दूसरे इलेक्ट्रोड पर रिडक्शन रिएक्शन हुआ, तो पता ये लगा कि हमारे पास दोनों रिएक्शन एक साथ हो रहे हैं। जहाँ पर ऑक्सीडेशन रिएक्शन होता है वहाँ पर रिडक्शन रिएक्शन भी इन्वॉल्व होता है। कहता है एग्जाम्पल हम ले लेते हैं किसकी, एक पिघले हुए साल्ट की, किसके, सोडियम क्लोराइड के। ठीक है, सोडियम क्लोराइड को जब हमने जो है करंट पास किया, इसको इलेक्ट्रोलाइज किया, तो एन ए आयन अलग हो जाएगा, सी एल आयन अलग हो जाएगा। सी एल आयन अपने दो इलेक्ट्रॉन निकाल देगा। ये दो सिर्फ इस नेगेटिव चार्ज के साथ मल्टीप्लाई नहीं हो रहा, इस सी एल के साथ भी मल्टीप्लाई हो रहा है। तो हमने यहाँ लिख दिया सी एल टू। ठीक है, नेगेटिव का मतलब इलेक्ट्रॉन, तो हमने दो इलेक्ट्रॉन निकाल दिए और क्लोरीन का मॉलिक्यूल बना दिया। इलेक्ट्रॉन निकल रहा है तो ये ऑक्सीडेशन रिएक्शन होगा, और मैंने बताया ऑक्सीडेशन रिएक्शन कहाँ पे होगा, एनोड पर होगा। फिर सोडियम, जिसे हम क्या कहते हैं, कैटाइन कहते हैं, ठीक है, उसी उन्हीं दो इलेक्ट्रॉन्स को एक्सेप्ट कर लेगा, गेन कर लेगा। तो देखें टू नेगेटिव टू पॉजिटिव के साथ कैंसिल हो जाएंगे। ठीक है, टू एन ए वैसे का वैसे बचेगा। असल में ये जो टू है ये पॉजिटिव के साथ भी मल्टीप्लाई हो रहा है और सोडियम के साथ भी मल्टीप्लाई हो रहा है, एन ए के साथ भी मल्टीप्लाई हो रहा है। ठीक है, तो आपने क्या काम करना है, टू प्लस को टू ई माइनस से, दो प्रोटॉन को दो इलेक्ट्रॉन से आपने कैंसिल कर देना है। पीछे हमारे पास क्या बचेगा, सिंपल टू एन ए बचेगा। ठीक है, फिर आपने काम ये करना है, इस दो इलेक्ट्रॉन को इस दो इलेक्ट्रॉन से कैंसिल कर देना है। ठीक है, अगर आप सिर्फ इस हिस्से की तरफ देखेंगे, लेफ्ट हैंड साइड की तरफ, तो आपको दो एन ए प्लस नज़र आ रहे होंगे, दो सी एल माइनस नज़र आ रहे होंगे। ठीक है, और यहाँ पर आपको टू एन ए नज़र आ रहा है और सी एल टू नज़र आ रहा है, मतलब राइट हैंड साइड पर। तो पता ये लगा कि जब हम पिघले हुए सोडियम क्लोराइड की इलेक्ट्रोलिसिस करते हैं Electrolytic Cell में, तो हमें क्या हासिल होता है, एन ए हासिल होता है, सोडियम मेटल हासिल होती है और क्लोरीन गैस हासिल होती है। तो I think आज का टॉपिक आपको समझ आ चुका होगा। आज का टॉपिक पढ़ने का मकसद ये था, एक तो हमने ये समझा कि आया कौन सी, कौन सी चीज़ ऑक्सीडेशन रिएक्शन करती है और कौन सी चीज़ रिडक्शन रिएक्शन करती है और कौन से इलेक्ट्रोड पर करती है। दूसरा हमने ये समझने की कोशिश की कि आया ये जो हमने टॉपिक पढ़ा है, अ, फ्यूज़ एन ए सी एल, पिघले हुए एन ए सी एल की इलेक्ट्रोलिसिस का, इस टॉपिक को पढ़ने का हमें क्या फ़ायदा हुआ। इस टॉपिक को पढ़ने का हमें ये फ़ायदा हुआ कि हमें जब हम फ्यूज़ एन ए सी एल के इलेक्ट्रोलिसिस करते हैं तो हमें सोडियम मेटल और क्लोरीन गैस हासिल होती है। तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका।